Hi good evening friends, welcome back आपके अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए देखते हैं कल NIFTY bank NIFTY कहाँ मोमेंटम कर सकता है, कौन से STOCKS कौन ट्रेड कर सकते हैं कल के लिए, और हमने कल क्या डिस्कस किया था NIFTY और bank NIFTY के लिए। तो कल मैंने आपको क्लियरली बताया था कि बजट है तो वॉलेटिलिटी मार्केट में बहुत ज़्यादा होगा, तो अगर आप छोटे मोटे स्टॉप लॉस रखेंगे तो वो बहुत ईजिली ट्रेड हो जाएगा। तो हमें जो ट्रेड मिलेगा वो सेकंड हाफ में मिलेगा, फर्स्ट हाफ में हम ट्रेड नहीं करेंगे। So we will wait for the second half, और सेकंड हाफ में ट्रेड मिलने के बाद हम ट्रेड इनिशिएट करेंगे। तो अगर हम देखें यहाँ पे तो हम जो हम सेटअप यूज़ करते हैं ट्रेडिंग सेटअप पाँच और तेरह ई एम ए का, आज हमें वापस से बिल्कुल टॉप पे हमें यहाँ पे सेलिंग करने को मिला। सारा दिन कोई भी ट्रेड नहीं था, NIFTY ने बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया, bank NIFTY ने बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया, बट आप देख सकते हैं बिल्कुल नौ सौ के लेवल पे यहाँ पे हमें एक शॉर्ट का अपॉर्चुनिटी मिला। Then after आप ये मोमेंटम देख सकते हैं, सो लाइक अप्रॉक्सीमेटली छह सौ पॉइंट का मोमेंटम यहाँ से यहाँ तक मिला इंट्राडे के अंदर, जो कि बहुत ज़्यादा होता है, ऑलमोस्ट साढ़े पाँच सौ पॉइंट का था। Then after फिर आके NIFTY कहीं ना कहीं वॉलेटिलिटी क्रिएट करके फिर यहाँ पे क्लोज हुआ। सेम अगर हम bank NIFTY देखें तो bank NIFTY में भी आपको कुछ ऐसा ही देखने को मिलेगा, ऑलमोस्ट नौ सौ, नौ सौ के आसपास में जो है हमें यहाँ पे सिग्नल मिल गया था सेल का। तो bank NIFTY में भी बहुत इनिशियल पीरियड में बिल्कुल टॉप पे आपको सेल का सिग्नल मिला। Then after आप ये मोमेंटम देख सकते हैं, it's it's more than like thousand twelve hundred points. कल के लिए हमारा क्या प्लान ऑफ एक्शन होगा, तो सबसे पहले हम डेटा डिस्कस कर ले। तो अगर हम डेटा में देखेंगे तो कोई खास एक्टिविटी देखने को मिली नहीं। यहाँ पे आप देखेंगे कि आज जो एफ I Is है वो नेट बायर थे, उन्होंने लगभग सत्रह सौ पचासी करोड़ के आसपास की कैश में बाइंग की। वहीं डी I Is ने भी लगभग पाँच सौ उनतीस करोड़ की बाइंग की है। तो समझ में नहीं आ रहा कि ये सेलिंग कहाँ से हुई, सारे लोग कंफ्यूज है। बट अगर आप ऑप्शन चेन को ट्रैक करते हैं तो ऑप्शन चेन में क्लियरली अर्ली मॉर्निंग से दिख रहा था मार्केट ऊपर जा रही थी, बट कोई था वहां पे जो सत्रह हज़ार पाँच सौ की और सत्रह हज़ार सात सौ की कॉल राइट कर रहा था। अगर हम डेरिवेटिव का डेटा देखें तो डेरिवेटिव के डेटा में आपको क्लियरली दिखेगा जो यहाँ पे क्लाइंट्स है वो अपनी लॉन्ग अनवाइंडिंग करते हुए दिखे। आज वो प्रॉफिट बुक कर रहे थे ऊपर के लेवल पर, उन्होंने फ्रेश यहाँ पे शॉर्ट पोजीशन क्रिएट किया लगभग छह हज़ार के आसपास। जो डी I Is है उन्होंने शॉर्ट कवरिंग की है, उन्होंने शॉर्ट पोजीशन क्लोज किया। एफ I Is ने भी थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे की है, लगभग सात हज़ार के आसपास पोजीशन क्लोज की है। और जो प्रॉप डेस्क है उन्होंने भी थोड़ी बहुत यहाँ पे शॉर्ट पोजीशन अपनी क्लोज की है और उन्होंने फ्रेश लॉन्ग बनाया है सात हज़ार के आसपास। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो आपको क्लियरली दिखेगा जो, जो क्लाइंट है उनका व्यू जो है वो थोड़ा बेरिश हो रहा है, क्योंकि उन्होंने जो लॉन्ग पोजीशन को है क्लोज किया और शॉर्ट पोजीशन बनाया है। डी I I short covering कर रहे हैं तो वो जनरली ऑप्शन में उतना ट्रेड नहीं करते। एफ I I के डेटा से क्लियर नहीं हो रहा है कि उनका क्या पोजीशन है, बट अगर हम देखें तो उनका मैसिव शॉर्ट पोजीशन यहाँ पे ऑलमोस्ट एक लाख बीस हज़ार के एक, एक लाख ग्यारह हज़ार के आसपास यहाँ पे शॉर्ट पोजीशन आपको ओपन दिख रहा है। अगर प्रॉप डेस्क देखें तो प्रॉप डेस्क ने यहाँ पे शॉर्ट कवर किया है, उन्होंने फ्रेश लॉन्ग बनाया है, तो, तो इन्हें लगता है कि मार्केट कल शायद ऊपर पॉजिटिव बाइस में ट्रेड करेगी। वहीं ऑप्शन का डेटा देखें तो ऑप्शन में आपको दिखेगा जो क्लाइंट है वो बुलिश है, उन्होंने यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन कैरी कर रहे हैं। और जो एफ I Is है यहाँ पे आपको बेरिश दिख रहा है, बट जो मैं कंक्लूड करता हूँ वहाँ पे मुझे दिख रहा है कि एफ I Is की कोई खास एक्टिविटी नहीं थी, उन्होंने कोई एक्टिविटी नहीं की ऑप्शन में। तो जो भी पोजीशन बनी थी वो इंट्राडे की पोजीशन थी, उन्होंने क्लोज कर दी। और जो यहाँ पे प्रॉप डेस्क है वो शॉर्ट पोजीशन कल के लिए कैरी कर रहा है। तो डेटा पॉइंट अगर हम देखें तो डेटा पॉइंट हमें सजेस्ट कर रहा है ओवरऑल, मतलब कि एक, एक न्यूट्रल सिग्नल कर रहा है कि ना ऊपर का मोमेंटम पता चल रहा है ना नीचे का। बट हाँ, अगर हम बड़े प्लेयर की बात करें तो यहाँ पे दिख रहा है कि जो प्रॉप डेस्क है वो शॉर्ट पोजीशन कैरी कर रहा है ऑप्शन में, तो इनको ऐसा लगता है कि कल मार्केट थोड़ा वीकनेस बायस के साथ ट्रेड कर सकती है।
चलिए अब हम प्राइस एक्शन पे देखें तो प्राइस एक्शन पे अगर हम NIFTY को देखें तो NIFTY में यहाँ पे कुछ वैसा दिख नहीं रहा है, तो मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगा कल के लिए ट्रेड करने के लिए। रीजन बीइंग क्योंकि अगर हम देखें तो NIFTY अगर मान लीजिए यहाँ आता है, ये सपोर्ट का काम करेगा, जो 17,440, 17,400 ये सपोर्ट का काम करेगा, क्योंकि NIFTY ऑलरेडी इस पॉइंट को एक यहाँ पे एक बार सपोर्ट लेके बाउंस किया, यहाँ पे किया, तो और एक्सपायरी भी है, तो चांसेस बहुत ज़्यादा हाई है कि ये सपोर्ट है और ऊपर में ये सारा यहाँ से हमें शार्प सेलिंग देखने को मिला, ये सारे शार्प सेलिंग के पॉइंट है ये लेवल, तो हो सकता है कि NIFTY इसके बीच में वॉलेटाइल हो और जो ऑप्शन बायर होंगे उनके यहाँ पे प्रीमियम को खाया जाए, क्योंकि प्रीमियम अभी भी बहुत ज़्यादा हाई है। तो हम इंडेक्स को कल के लिए अवॉइड करेंगे, हम इंडेक्स में कोई ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे। अगर हमें तेरह पाँच सेटअप पे कुछ ट्रेड दिखता है तो ही हम ट्रेड करेंगे, अदरवाइज प्राइस एक्शन भी हमें कुछ क्लियर सिग्नल नहीं दे रहा है कि मार्केट का मोमेंटम क्या हो सकता है, डेटा पॉइंट्स भी हमें कुछ कंफर्म नहीं कर रहे हैं, तो फिर हम कल वेट एंड वॉच करेंगे। आज हमने काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बनाया है तो हम इस प्रॉफिट को आज इंजॉय करेंगे और कल के लिए देखते हैं कल के लिए हमारा क्या प्लान ऑफ एक्शन होता है। कल मार्केट को पहले आप डिसाइड करने दीजिए कि मार्केट किधर मूव करना चाहती है। bank NIFTY में भी सेम पॉइंट ऑफ व्यू होगा कि यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो ये नीचे का जो लेवल है ये आपका सपोर्ट का काम करेगा, जो आज जहाँ से ये बाउंस हुआ है लगभग चालीस हज़ार एक राउंड लेवल है, और ऊपर में अगर हम देखें तो चालीस हज़ार पाँच सौ, ये आपका चालीस हज़ार पाँच सौ और यहाँ से हमें एक शार्प सेलिंग देखने को मिली है तो इकतालीस हज़ार ये आपका एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। तो इस बीच में कहीं मार्केट घूमता रहेगा। तो अगर आप ऑप्शन राइट करते हैं तो आपके लिए बेस्ट है कि आप लाइक, क्योंकि वॉलेटिलिटी है तो आप इधर कहीं इकतालीस हज़ार ऊपर इकतालीस हज़ार एक सौ का आप कॉल शॉर्ट कर सकते हैं और नीचे में चालीस हज़ार के नीचे का पुट शॉर्ट कर सकते हैं। तो आपको सारा दिन में क्योंकि प्रीमियम बहुत अच्छे है तो यहाँ पे डीके मिल सकता है। बट मैं एडवाइस नहीं करूंगा कल इंडेक्स में ट्रेड करने के लिए, क्योंकि डेटा पॉइंट्स और प्राइस एक्शन दोनों को सजेस्ट नहीं कर रहे कि मार्केट का मोमेंटम किधर होगा। चलिए अब हम STOCKS देख ले तो पहला स्टॉक जो अच्छा लग रहा है चार्ट पे बजाज होल्डिंग, हमने कल इसको परसों भी डिस्कस किया था बाई करने के लिए, आ, हमने डिस्कस किया था, बट हमारा लेवल कभी आया नहीं तो हमें एंट्री मिला नहीं। हमने ये डिस्कस किया था कि अगर ये फ्लैट खुलता है, फ्लैट खुलने के बाद इसके ऊपर निकलता है तो हम लॉन्ग करेंगे, ये कोशिश करेगा इस swing को रिटेस्ट करने का। तो नेक्स्ट डे ये गैप डाउन खुला, गैप डाउन खुलने के बाद ये नीचे को आ गया, तो हमारा ट्रेड हमें कभी अपना लेवल मिला ही नहीं। बट आज ये बहुत अच्छा क्लोजिंग हमें देखने को मिल रहा है। तो कल अगर ये six zero eight, six zero eight, eight five, six zero nine zero के ऊपर निकलता है तो हम इसको इमीडिएट लॉन्ग कर सकते हैं। यहाँ पे हम दस रुपये का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू के टारगेट के लिए प्लान करेंगे। आप यहाँ पे प्राइस एक्शन देखेंगे तो आपको क्लियरली दिखेगा एक डबल बॉटम का फॉर्मेशन होकर यहाँ पे बाउंस कर रहा है और ये नेकलाइन का ब्रेकआउट भी हो चुका है, इसके ऊपर सस्टेन कर रहा है क्लोज करके, तो हमें अच्छा मोमेंटम देखने को मिल सकता है। ये यहाँ तक का लेवल रिटेस्ट करने की कोशिश करेगा। नेक्स्ट स्टॉक अगर हम देखें तो नेक्स्ट स्टॉक है Escorts. उससे पहले हम हेवल्स देख लें क्योंकि ये लॉन्ग का ट्रेड है, बट हेवल्स मैं बोलूँगा बहुत कॉशियसली ट्रेड कीजिएगा। रीजन बीइंग कि मार्केट का सेंटीमेंट कैसा रहेगा ये नहीं कह सकते। बट अगर मान लीजिए कल ये बारह सौ के ऊपर निकलता है, अगर ये फ्लैट खुलता है ग्यारह सौ अंठानवे के आसपास खुलता है, इसके बाद बारह सौ के ऊपर निकलता है तो ही हम लॉन्ग करेंगे। अगर थोड़ा भी गैप डाउन खुल गया या गैप अप खुल गया तो हम अवॉइड कर देंगे। अगर फ्लैट खुलता है फिर बारह सौ के ऊपर निकलता है तो हम इसे लॉन्ग करेंगे, पांच रुपए का स्टॉप लॉस रखेंगे, वन इस टू टू के टारगेट के लिए प्लान करेंगे। नेक्स्ट स्टॉक अगर हम देखें तो Escorts, Escorts मैंने पहले भी दिया था यहाँ पे शॉर्ट करने के लिए, आ, कि हम यहाँ पे शॉर्ट करेंगे, बट इसके नीचे अगर फ्लैट खुल के 1200 के नीचे, 2000 के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो हम शॉर्ट करेंगे, बट गैप डाउन खुला और एक तुरंत रिकवरी हमें देखने को मिला। तो ये ट्रेड हमारा इनिशिएट नहीं हुआ। ये मैंने शॉर्ट्स वीडियो में डाला था, तो आप वो जाके सर्च कर सकते हैं। मैं उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, क्योंकि मैंने वहाँ पे टारगेट मेंशन किया है। मुझे Escorts का बहुत बड़ा टारगेट देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट आज मैंने Escorts का 1800 का पुट खरीदा था लगभग दो रुपये पचहत्तर पैसे पे, और मैंने उसे पंद्रह रुपये के आसपास में बेचा। तो आ, कल अगर ये फ्लैट खुलता है कहीं पे भी 2016 से लेके दो हज़ार सोलह से लेके 2010 के बीच में कहीं भी खुलता है, इसके बाद 2000 के नीचे निकलता है, सॉरी 2016 से लेके 2000 के बीच में कहीं भी खुलता है, इस रेंज में खुल के 2000 के नीचे निकलता है, तो फिर हम इसे शॉर्ट कर सकते हैं। दस रुपये का स्टॉप लॉस होगा, वन इस टू टू के टारगेट के लिए प्लान करेंगे। अगर आपको यहाँ पे बीस पच्चीस रुपये का प्रॉफिट मिल जाता है, तीस रुपये का प्रॉफिट आपको इंट्राडे में मिल जाता है, तो आप पोजीशन को कैरी कर सकते हैं उस प्रॉफिट का स्टॉप लॉस रख के। फिर आने वाले टाइम में Escorts में हमें बहुत बड़े टारगेट देखने को मिल सकते हैं। अब मैं बात कर रहा हूँ कि अगर ये ट्रेड आप अच्छे से पकड़ लेते हैं तो ये आपका एक जैकपॉट ट्रेड होगा, जैसा कि हमारा एशियन पेंट का ट्रेड था, हमारा पीआई इंडस्ट्री का ट्रेड था, इंडसइंड बैंक का था। तो यहाँ पे जो टारगेट मुझे दिख रहा है मिनिमम यहाँ पे लगभग लगभग 400 से 500 पॉइंट का डाउन साइड में दिख रहा है, तो आप इसे होल्ड कर सकते हैं। अगर हम इसे वीकली चार्ट में देखेंगे तो आपको क्लियर होगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। अगर आप वीकली चार्ट में देखेंगे तो हमें एक स्ट्रक्चरल ब्रेकडाउन होता हुआ दिख रहा है। यहाँ से शार्प सेलिंग आई, एक डबल टॉप का फॉर्मेशन करके ये ब्रेकडाउन देने की कोशिश कर रहा है। तो अगर इसके नीचे ये क्लोज होता है तो फिर हमें बहुत ही बड़ा मोमेंटम दिखेगा। पहला टारगेट जो होगा वो 1900 का होगा पोजिशनली, देन आफ्टर जो दूसरा टारगेट हमें देखने को मिलेगा लगभग 1600 का, और जो तीसरा टारगेट हमें देखने को मिलेगा वो लगभग 1500 के आसपास का मिलेगा। तो हम 500 पॉइंट का टारगेट यहाँ पे प्लान कर रहे हैं। स्टॉप लॉस हमारा जो होगा वो सिर्फ हम रखेंगे यहाँ पे दस रुपये का, और जो फिर प्रॉफिट होता है तो हम अपने प्रॉफिट को स्टॉप लॉस में ट्रेल कर लेंगे। ऑलराइट फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बॉक्स में थर्टीन फाइव ई एम ए का वीडियो का जो लिंक है वो मैं डाल दूंगा। आप अगर आपने उसे नहीं देखा है तो आप उसे देख सकते हैं। वो हमेशा आपको, आप जब भी उस सेटअप को यूज़ करेंगे तो मोस्ट ऑफ द टाइम आप टॉप पे सेल कर सकते हैं और बॉटम पे बाई कर सकते हैं। बट मैं रेकमेंड करूंगा, मैं एडवाइस करूंगा कि आप उसको, उस सेटअप को यूज़ करने से पहले उसका बैक टेस्टिंग जरूर करें, क्योंकि बैक टेस्टिंग बहुत रिक्वायर्ड है। अगर आप वहाँ पे दस दिन, पंद्रह दिन, महीने भर बैक टेस्टिंग करें, पेपर ट्रेड करें, अगर आपका ट्रेड सही जाता है तो फिर आप उस सेटअप को यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हैं। Alright friends, thanks for watching, good night.